आपका फोन चाहे कोई भी हो ओपो रियल्मी वीवो वन प्लस सैंसंग शौमी रेडमी पो यह दि आपका स्मार्टफोन इस तरह से उसके आप पीन पैटर्ण और पासवर्ड के साथ साथ फिंगरप्रिंट और फेस लॉग को आप रिसेट नहीं कर पा रहे हैं अपने हैंडसे कि आप घर बैठे अपने हैंडसेट को अनलोग कर सकते हैं और यहां पर हम कंप्यूटर की यानि कि लैप्टॉप की भी हल्प नहीं लेने वाले हैं साथ में आपके हैंडसेट का एक भी डेटा जैसे की फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट एप्लिकेशन इसके साथ आपका को अनलोग कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ लॉक्ट मॉबैल के का के हल्प्र से आप यहां पर देख रहे हैं हमारे हात में जो हेंडसेट है यह भी एक ओल्ड हैंसेट हैं और यहां पर फिन लॉक करने की कोशिस करते हैं, साइध उन्हें पासवर्ड याद आ जाए, ऐसा वो सोच के ट्राइ करते हैं, यदि आप ऐसी गलती 10 वार कर देते हैं, तब तो कोई बात नहीं, यदि आप 10 वार से ज़्यादा अटैंप लेते हैं इस तरह के गलती के, तो आपका जो हैंसेट ह वो डेड हो सकता है, इसके पिछे बहुत कारण लेकि जो सबसे मेजर कारण है, कि आपका हैंसेट आज के टाइम में इतने एडवांस होते हैं, यदि आप उसमें 10 टाइम से ज़्यादा मोर देन आप 10 टाइम इसमें गलत पासवर्ड अप्लाइ करेंगे, तो आपका जो हैं आपके हैंसेट को आफ-लाइन मोड में आपको अपलाइ करेंकर देना यानिकि हैंसेट को ओफ-लाइन मोड में लेके चले जाना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर जो सबसे पहला स्टेप लेना है, वो है, आपके नीचे दीएगा जो आप इमर्जेंसी कॉल का ऑप्सन इसे आपको यहाँ पर select करके open करना होगा और यहाँ पर आपका emergency call only आपके आ जाएगा अब यहाँ पर आपको एक number डाल करना है जो आपको यहाँ डिस्प्लेय पर देख रहे हैं सेम इसी number को आपको अपने handset में apply करना है और इस number पर यहाँ पर three time आपको calling कर देना है calling करने के लिए हम यहाँ पर call का बटन का इस्तमाल करेंगे और यहाँ पर आपको call fail का message आपको notification देखने को मिलेगा इसे आपको ignore करते हुए यहाँ पर okay कर देना है अगेन आपको इसे फिर से करना है तीन बार करना है और जो आपका तीन बार हो जाए आपको यहाँ से इन number को ह activate कर देना है अब आपका जो हैंसे वह 100% offline mode में चला गया अब आपका आगला step के है बहुत ही इजी है लेकिन आपको इसे समझने के लिए आपको ध्यान से देखना होगा यहाँ पर जो आगला step है हमें इस यहाँ पर इस्तिमाल करना है master locking code का जो यहाँ पर है स्टार है एट double line और है और यहाँ पर हम जैसी है को क्लिक करेंगे आपका master locking mode या फिर उसके सभी सेंटर के वासा में कहते हैं इंगिरियर मोड ओपन हो जाएगा अब आपको यहीं पर सबसे important काम करना है आपको यहीं पर ध्यान देके समझना है कि मैं यहाँ पर क्या क्या करने वाला हूँ अब यहाँ पर तो ऐसे आप बहुत सारे steps लेके सीख सकते हैं लेकि हमें यहाँ पर लेना है अपने handset को unlock करने का step से उसे द्यान से यहाँ पर apply करना है first of all आपको यहाँ पर चलियाना number 5 पर जहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है software वर्जन इसे आपको यहाँ पर क्लिक करना है इसके बाद आपको यहाँ पर लिख रहा है android वर्जन यहाँ पर जितने time आपको यहाँ पर लिखा होगा उतने time आपको यहाँ पर क्लिक करना है यानि कि आपको उतने टाइम यहां पर इसे टैप करना है तो चलिए से जल्दी से स्टार्ट करते हैं अब आपको यहां से बैक हो जाना है यह बहुत जरूरी पार्ट था इसे आप ध्यान से समझ गया हो तो अच्छी बात नहीं तो आप दुवारा से बैक करके देख लिजिए अब आपको यहां पर नमबर 4 पे एक उप्सन जिसका नाम है मैनुमल टेस्ट इसे क्लिक करना है इसके बाद आपको सबसे लास्ट वाले पेज पर जाना है और यहां पर आपको दिखेगा डेटावीर फरसन इसे भी आपको 7 टाइम क्लिक करना है 1,2,3,4,5,6,7 इसके इसके आपने एक यहां पर करने का कहा जाएगा तो यहां पर इसे कंफर्म करना है यहां पर इससे क्लिक करना है second time आपको फिर से यहां पे click करना है और तीसरी बार में है आपको इसे फिर से cancel करते हुए, for time में आपको इसे okay करते है आपको पासवर्ड है वह यहां पर wrong password का Java truth का करकें और पासवर्ड का जो वो यहाँ पर आपको not started mode में रहेंगे पहले से आपको यहाँ पर इसे manually दोनों को start कर देना है खुद से one by one और आपको minimum यहाँ पर एक pass आना चाहिए दोनों पास आता है तो अच्छी बात है लेकि दी एक भी आ रहा है तो आप समझेए कि आपका headset यहाँ पर unlock हो जाएगा बस आपको एक दो step जो बाकी है उसे लेने होंगे अब आप यहाँ पर पास का notification देख लेंगे तो यहाँ से आपको back हो जाना है और यहाँ पर थोड़ा सा नीजी जाएगे जहाँ पर आपको दिखेगा M sensor इसे आपको यहाँ पर click करना है और यहाँ पर आपको minimum 5 second के लिए आप आपको इससे synchronize होने देना है जब तक यह 5 second तक नहीं होगा आप यहाँ से back न करें जब आपको लगे कि आपके 5 second यह उसे ज्यादा हो जुके हैं तो अब आप यहाँ से back हो सकते हैं जब आप यहाँ से back हो जाएंगे आपको बापत से जाना होगा सबसे लास्ट वाले की हैं तो आपको दुबारा से उसे repeat mode में आपको करना होगा दुबारा से आपको बापस से करना होगा सेम प्रोसेस इदि आपको यहाँ पर पास आगया है तो बहुत अची बात है अब आप यहाँ से back हो जाएं और यहाँ पर आपको जो सबसे लास्ट रस्टे पर वह हम य सेट हो चुका है आप यहाँ पर live यहाँ देख सकते हैं आपके एक तरफ की हैं और दूसरे तरफ आपको पास दिखा रहे हैं जहां पर आपको not supported है और फिडो की यह आपके इस हैंसे को सपोर्ट नहीं करते हैं इसलिए यहाँ पर यह नोट सपोर्ट है और आप यहाँ पर यहाँ पर back करके देखेंगे इसके home screen को कि आपका हैंसेट यहाँ पर unlock फ़ा कि नहीं है इसके लिए हम यहाँ पर back home screen को click करेंगे आप दे सकते हैं आपका जो हैंसेट है वो successfully यहाँ पर unlock हो चुका है और बात करेंगे कोई data का तो आपका एक भी data lost नहीं है even कि आपके सारे messages calls आपके record के जितने भी आपके photos हैं वीडियोज हैं वो सारे आपके हैंसेट मुझूद हैं बसरते कि आपने एक घंटे के अंदर एक नया password नहीं लगाया होगा आपको एक घंटे के अंदर जल्दी से एक नया password लगा लेना है वरना आपका हैंसेट दुवारा से lock हो सकता है और यदि अभी भी आपका हैंसेट अनलोक नहीं हो रहा है उसकेस में आप हमारे चैनल को जोइन कर सकते हैं जहां भी हमारी टीम आपका इंतिशा करती हैं जैसे आप हमें जोइन करते हैं हमारी टीम के तरब से आपको एक वीडियो पर मतलब वार्साप पर आपको वीडियो झाल झाल